गुड मॉर्णिंग सुडिन आपकी अभी हम आपका रिवीजन करा रहे थे उसमें आपको हमने एक एक सरसाइस करा दी है अब यहाँ पर आपका है सिकेंड आंसर दा फालॉइंग कोस्चेंज तो बच्चो हम यहाँ पर आपको समझाएंगे कोस्चेंज और उसका प्लेस आंस नेम दा मसीन्स विच वर्क ऑन अलक्टिक सिटी मसीन उन मसीनों के नाम देने हैं आपको जो अलक्टिक सिटी से चलती है जो किसे चलती है अलक्टिक से वाशिंग मसीन भी एलक्टिक से चलती है तेलीवीजन भी मशीन है एलक्टिक से चलती है आप यहाँ पे रैफ्रीजरेटर कर सकते हैं यहाँ पे मिक्षर कर सकते हैं ठीक है जितने भी हमारी जो मसीने हैं यहाँ पे आप लिख सकते हैं ठीक है यहाँ पे दो मसीनों पूछी गई है तो आप दो लिखेंगे एक पूछी जाएगी तो आप एक लिखेंगे ज्यादा पूछी जाएगी तो आप ज्यादा लिखेंगे लेकिन एलेक्टिक सिटी से चलने वाली मसीन के नाम की आप को लिखने है ठीक है अब आता है second question, write any two uses of computer, यहां पे दो computer के use लिखो फर्स नमबर, computer help us to do the work faster and quicker, यह तो हो गया, यह तो एक help हो गया computer जो है, वो मदद करता है, काम करने में, ऐसे fast और quick, बहुत असानी से काम कर देता है, और जल्दी करता है दूसरा है, computer saves our time and energy, computer हमारे time और energy को save करता है, ठीक है, हमारे energy और हमारे time को बचाता है अब आता है, third question थर्ड कोस्चन identify the right name of machines that are used to at your home तो बच्चों, आप सबके घरों में machine यूज की जाती है, ठीक है, लेकिन आप को ये confirm नहीं होता है, कि क्या ये machine है, जो electric city से चलती है तो चलिए हम आपको confirm करते हैं, कि ये जो machine है, ये सभी electric city से चलती है, और ये सभी आप लोगों के घर में हैं जैसे रेफ्रीज डेटर, फ्रिज, फ्रिज क्या है, ये machine है, और electric city से चलती है टेलिवीजन, सभी बच्चे टेलिवीजन देखते हैं, तो टेलिवीजन भी क्या है, एक machine है और ये किस से चलती है, electric city से C नमबर है, आपका mobile phone, mobile phone सभी बच्चे समय यूज करते हैं, और mobile phone किस से चलता है, electric city से ठीक है, अब आता है D नमबर, washing machine, washing machine भी हमारी किस से चलती है, electric city से, electric से चलती है ठीक है, ये तो होगी आपके नम, electric से चलने वाले, ऐसे बहुत सारे भी और हैं, जो electric से चलते हैं, जैसे प्रेस हो गया, जैसे फैन हो गया, फैन में भी तो machine होती है, और इसके बाद में आपका mixer हो गया, mixer भी machine है, तो आपको जितने नम पूछे जाएंगे, electric से चलने वाले, वो आप यहां पे लिखेंगे, ठीक है, ठीक है बच्चों, आप लोग इसका वीडियो बनाएगा, इस इसके बाद में मैं आपको यह पेस एक्स्प्लेइन करें दे रही हूँ, यह भी रिवीजन है आपका, चलिए देखिए, एक कम्प्यूटर इजा machine, यह कम्प्यूटर एक machine है, do you know what a machine is, क्या आप जानते हो, क्या एक machine है, now, we will first have a discussion on machine, now, अब हम क्या करेंगे, first पहले discussion करेंगे, on machines, machineों के बारे में discuss करेंगे, we observe that, हम लोगों ने observe किया, machines as one can see are man-made things, which help us to do work faster, जो machine होती है, as one can see, हम उतको देख सकते हैं, वो मनिश्योदारा बनाई जाती है, which help us, और जो हमारी मदद करती है, work को fast करने में, second number है, if machines are man-made, यदि machines are man-made है, then what are natural things, तो then, तब natural things क्या है, प्राक्तिक चीजे क्या है, ठीक है, natural things are made by God, जो natural things होते हैं, वो किस से बने हैं, इश्यर के द्वारा, here are some pictures of natural things, यहाँ पे कुछ पिच्चरे दी गई हैं, जो natural things हैं, तो सभी बच्चे यहाँ समझेंगे, इसको reading करेंगे page को, कि यहाँ पे जो चीजे दी गई हैं, वो कैसी है, natural things हैं, ठीक है, और जो man-made होती हैं, वो किस के द्वारा बनी होती है, इश्यर के द्वारा, और जो natural things होती हैं, वो किस के द्वारा बनी होती है, इश्यर के द्वारा, तो यहाँ पे यह पेज़ आप भी चैप्टरे इसके reading करेंगे, और explain भी करेंगे, जैसे हम आपको explain कर रहे हैं, ऐसे आप explain करेंगे, और इसके बाद में, जो revision का हमने पेज़ दिया था, वो भी revision करेंगे, ठीक है, उसका video बनाएंगे, और इसको पढ़ते हुए भी video बनाएंगे, ओके बच्चों, यह आपका homework assignment है, अब आपकी exam आने वाले हैं, इसलिए आपकी तयारी ज़्यादा ज़्यादा कराई जाएगी, ओके बच्चों, सभी बच्चें अच्छे से complete करेंगे बार को, ओके, bye bye, have a nice day, take care.